नमस्कार, आप सभी का math with Akash Tripathi नाम के चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम लोग यहाँ पर क्या करने वाले हैं कि जो हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते हैं, मतलब जो sine theta, cos theta, tan theta या फिर कोट, सेक, कोसेक, जो भी हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते हैं उन फंक्शंस की वैल्यू निकालने वाले हैं एट 90 डिग्री। हम लोग ये देखने वाले हैं कि जो हमारे फंक्शंस है वो 90 डिग्री पर हमें क्या क्या वैल्यू देंगे। हम लोगों ने 0 डिग्री वाली वैल्यू को प्रीवियस क्लास में पढ़ लिया था, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज यहाँ पर हम लोग एक स्टेप और आगे बढ़ेंगे, जहां पर उन्हीं फंक्शंस की वैल्यू को एट 90 डिग्री पर हम लोग चेक करने वाले हैं। ये आपको समझ आया? तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए हम लोग उसे यहाँ पर स्टार्ट करते हैं कि हम लोग देखेंगे किस तरीके से वो फंक्शन जो है वो 90 डिग्री पर हमें क्या वैल्यू देंगे। तो आइए, मान लीजिए मैं आप इसको क्या करता हूँ, कोऑर्डिनेट एक्सिस पे ग्राफ बना के आपको समझाता हूँ। और देखिए ध्यान से बिल्कुल, ये मान लिया मैंने अपना वाई एक्सिस बनाया और यहाँ पर मान लीजिए मैंने अपना ये एक्स एक्सिस बनाया। ये आपको समझ आया? ये मेरा यहाँ पर एक्स एक्सिस है और ये मेरा यहाँ पे वाई एक्सिस है और ये इसका क्या है, यहाँ पे ओरिजिन पॉइंट है। अब मैंने क्या करा यहाँ पे कि अपने ओरिजिन से लेकर यहाँ तक की मान लीजिए मैंने एक लाइन ली और उस लाइन का नाम दे दिया ए। मैंने यहाँ पर एक पॉइंट मारा ए नाम का और इस ओ से लेकर ए तक की एक लाइन बनाई OA line. ये आपको समझ आया, OA। अब इस OA ने यहाँ से रोटेट करना स्टार्ट किया। रोटेट करते करते मान लीजिए अभी वो यहाँ पर पहुंची है और कुछ समय बाद वो आपके सामने मान लीजिए यहाँ पर पहुंच गई। फिर उसी तरीके से कुछ समय बाद वो मान लीजिए यहाँ पर पहुंच गई, फिर कुछ समय बाद वो मान लीजिए यहाँ पर पहुंच जाती है, फिर कुछ समय बाद यहाँ पे होते हुए यहाँ पहुंच जाती है और इस तरीके से वो रोटेट होती रहती है। और एक समय बाद जब वो अपना पूरा का पूरा एंगल कंप्लीट कर लेती है तो दोबारा से आके अपनी उसी ओरिजिन वाली लाइन पर वो टच कर जाती है। ये भी आपको समझ आया? तो जब वो टच कर गई होगी तो अगर हम सारे के सारे पॉइंट्स को आपस में जोड़ दें तो हम पूरा का पूरा कंप्लीट सर्कल जो है उसे फॉर्म कर लेते हैं, मतलब पूरा का पूरा कंप्लीट सर्कल बना लेते हैं। ये आपको समझ आया? अब यहां पर समझने की बात यहां पर यह है कि मान लीजिए मैंने इस पॉइंट का नाम जो था, अभी लाइन मेरे पास यहां पर है, वो अभी मान लीजिए मेरे पास लाइन यहां पर है, वो कुछ समय बाद रोटेट करके यहां चली गई। ये आपको समझ आया? तो मैं मान लीजिए यहां पर ये लाइन पहुंच गई और इस पॉइंट का नाम मैंने दे दिया, इस पॉइंट का नाम कुछ भी दे सकता हूं, मैंने यहां पर नाम दे दिया इसका बी। ये भी आपको समझ आया? अब मैं क्या करने वाला हूं, इस बी पॉइंट से अपना एक परपेंडिकुलर डालने वाला हूं इस लाइन OA पर। सिंपल सी कंडीशन है, मैंने क्या बोला, मैं इस पॉइंट बी से अपना एक परपेंडिकुलर डालने वाला हूं इस लाइन OA पर। तो ये परपेंडिकुलर आपके सामने कुछ इस तरीके से गिरेगा, ये कुछ इस तरीके से गिरेगा। ये आपको समझ आया? और ये जहां पर इस लाइन से टकराएगा, मतलब OA वाली लाइन से टकराएगा, वहां पर वो अपना 90 डिग्री का एंगल जो है वो फॉर्म कर लेगा। ये भी आपको समझ आया?
अब यहां से लाइन रोटेट होते होते यहां पर पहुंची थी, तो ये जितना रोटेशन हुआ उसको कुछ ना कुछ तो रोटेशन आपके सामने हुआ ही है। अब उस रोटेशन को मान लीजिए मैंने कुछ देर के लिए यहां पर थीटा मान लिया, ये आपको समझ आया कि जो भी रोटेशन हुआ है वो थीटा डिग्री का या फिर थीटा एंगल का या फिर थीटा रेडियन, तो बात की बात है, मैंने थीटा डिग्री का मान लिया कि थीटा एंगल मेरे पास रोटेशन हुआ है। ये भी आपको समझ आया, सिंपल सी कंडीशन थी। अब मेरे को क्या करना है, यहाँ पर अपने मान लीजिए ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की वैल्यू निकालनी है कि वो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जो है वो 90 डिग्री पर हमें क्या देगा। तो सबसे पहले मान लीजिए मैंने अपने साइन फंक्शन को पकड़ा, तो मैं जानता हूं जो साइन थीटा फंक्शन होता है मेरा, उसकी वैल्यू होती है परपेंडिकुलर, मतलब sine theta is the ratio of perpendicular upon में हाइपोटेनियस। ये हम लोगों ने सबसे फर्स्ट एक्सरसाइज में काफी डिटेल में पढ़ा था, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ये आपको समझ आया। अब मान लीजिए ये आपके सामने कोई भी एक लाइन है, तो सबसे पहले समझते हैं इसको क्या है। आप समझिए पहले ध्यान से, ये आपके सामने O से लेकर A तक ये क्या थी, ये जो हमारे सामने ये लाइन थी वो एक रेडियस थी, मतलब हमने अपना सर्कल जो था वो इतनी डिस्टेंस का लिया और उसे रोटेट किया था, तो वो रेडियस थी हमारे पास O से लेकर A तक की जो डिस्टेंस थी वो रेडियस थी, और वो वही रेडियस आपके सामने मूव करते करते दोबारा इस पॉइंट पर पहुंची है, ये वाले पॉइंट पर। तो मतलब यही तो रेडियस जो थी वो ऐसे रोटेट करती गई करती गई और यहाँ पॉइंट पर पहुंच गई थी। इसका मतलब ये OB वाली लाइन भी तो आपके पास रेडियस ही है, ये आपको समझ आया। ये रेडियस r जो है वो O से लेकर A तक है, आप समझ रहे हो ना। अब और यहाँ पर ये जो O से लेकर B तक की डिस्टेंस है उसका नाम भी r हो जाएगा, क्योंकि यही वाली लाइन OA जो थी उसने रोटेट करना स्टार्ट किया था और वो रोटेट करते करते यहाँ पॉइंट B पर पहुंची थी, तो OB line वो क्रिएट हो गई थी, तो उसका नाम भी तो r ही रहेगा, डिस्टेंस तो चेंज नहीं हुई ना हमारे पास। अब उसके बाद यहाँ पर समझिए कि आपने इस पॉइंट O से लेकर A तक की डिस्टेंस को R नाम दिया है, तो ये परपेंडिकुलर B ने जहां पर टच हुआ था, मान लीजिए मैंने उसका कोई नाम C दिया, ये आपको समझ आया, तो मेरे पास O से लेकर जो C तक की डिस्टेंस है वो तो आपके सामने बेस है। क्यों? क्योंकि इसने एक राइट एंगल ट्रायंगल को क्रिएट कर लिया, तो राइट एंगल ट्रायंगल के जो हॉरिजॉन्टल पाथ होता है, मतलब जहां पर वो टच करता है या फिर जहां पे एंगल आपका टच हो रहा है थीटा, उस वाले पाथ को तो आप बेस कहते हो, उस वाले लाइन को तो आप बेस कहते हो। मतलब आपके सामने ये जो OC था वो तो आपके सामने B बन गया, बेस बन गया। आप समझ रहे हैं, मान लीजिए मैं लिख दूं यहाँ पे, तो मैं लिख देता हूं ये आपके सामने बेस है और ये वाली डिस्टेंस आपके सामने आर है, ये पूरी डिस्टेंस, ये आप समझ रहे हैं। और ये डिस्टेंस आपने ये जो बी था वो परपेंडिकुलर गिरा था सी पे, तो ये जो लाइन आपके सामने BC है वो तो परपेंडिकुलर बन जाएगी P, ये भी आपको समझ आया। और हाइपोटेनियस की डिस्टेंस तो मुझे पता है कि वो डिस्टेंस मेरे सामने आ रही है, उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ये आपको समझ आया। अब यहां पर साइन थीटा का मतलब है परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस, आप इस चीज को समझ रहे हैं।
परपेंडिकुलर साइन थीटा जो होता है उसको एक तरीके से और डिफाइन करा जा सकता है, वो तरीका हम लोग देख लेते हैं। उसको हम लोगों ने 0 डिग्री वाले एंगल में भी पढ़ा था, यहाँ पर एक बार हम लोग और पढ़ते हैं। आप ध्यान से देखिएगा, ये जो आपके सामने ये परपेंडिकुलर है, मान लीजिए ये लाइन यहाँ पर है, अगर यही लाइन मेरे सामने इस पॉइंट पर होती तो आपके सामने ये परपेंडिकुलर की डिस्टेंस बढ़ जाती, मतलब जो परपेंडिकुलर था उसकी वैल्यू बढ़ जाती, वो डिस्टेंस आपके पास इस पॉइंट सी से जो थी वो ज्यादा हो जाती। मान लीजिए ये पॉइंट बी जो था वो मेरे पास बिल्कुल यहां पर आ गया होता, तो जो ये जो बी का पॉइंट था सी से, मतलब जो आपके सामने ये बी पॉइंट था उसकी जो डिस्टेंस है पॉइंट सी से वो बहुत कम हो जाती है। इसका मतलब आप इनडायरेक्टली ये कहना चाह रहे हो पॉइंट सी से आप उसकी डिस्टेंस निकाल रहे हो, और पॉइंट सी जो है वो कहाँ टच हो रहा है, वो इस एक्स एक्सिस पे टच हो रहा है। तो आपके सामने ये जो परपेंडिकुलर है वो कुछ और नहीं है, वो हमें डिस्टेंस बता रहा है एक्स एक्सिस से कितनी दूरी पर है। अगर मेरा बी यहां पर होता तो मैं एक्स एक्सिस से थोड़ी ज्यादा दूरी पर हो जाता, अगर मेरा बी बिल्कुल यहां पर होता तो मैं इस एक्स एक्सिस से थोड़ी कम दूरी पर हो जाता। इनडायरेक्टली जो हमें ये परपेंडिकुलर वाली लाइन होती है वो परपेंडिकुलर वाली लाइन हमें एक्स एक्सिस से डिस्टेंस बताती है। ये आपको समझ आया? तो हम यहाँ पर ये जो हमारे सामने परपेंडिकुलर लिखा हुआ है, इस परपेंडिकुलर को हम लोग कुछ इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं कि डिस्टेंस ऑफ ये पॉइंट बी की, तो distance of point B, distance of point B from x axis, ये हमें एक्स एक्सिस से डिस्टेंस बता रहा है। और ये जो हमारा हाइपोटेनियस था वो हाइपोटेनियस तो हमारे पास रेडियस है आर, तो उसको हमने यहाँ पर आर ही फिक्स रहने दिया। ये भी आपको समझ आया, यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। अब ध्यान से देखिएगा हमें क्या करना है, हमें ये साइन थीटा जो है वो कोई थीटा एंगल पे दिया हुआ, मतलब कोई भी जनरल एंगल आपके सामने थीटा होता है वहां पर दिया हुआ है, लेकिन उसको निकालना तो हमें 90 डिग्री पर है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, इस थीटा को 90 डिग्री पर ले जाएंगे। अब ये थीटा 90 डिग्री आपके सामने कैसे जाएगा, अभी मान लीजिए ये आपके सामने ये वाला एंगल जो 0 डिग्री होता है ये हमें पता है, और ये पूरा का पूरा राइट एंगल ट्रायंगल जो होता है वो 90 डिग्री होता है, ये भी हमें पता है। इसका मतलब इस थीटा को 90 डिग्री बनाने के लिए अगर हम नीचे लाएंगे तो हम फिर कम हो रहे हैं, हम जीरो की तरफ जा रहे हैं, तो वो तो हमें चाहिए नहीं, हमें तो 90 डिग्री चाहिए। तो 90 डिग्री चाहने के लिए क्या करना पड़ेगा, ये जो आपके सामने थीटा दिया हुआ है इसको और ऐसे बढ़ाना पड़ेगा, और बढ़ाते बढ़ाते बिल्कुल इस पॉइंट पर लाके ये जो आपके सामने OY है इस पे लाके टच करवाना पड़ेगा। ये आपको समझ आया? मतलब आपके सामने ग्राफ उसका फिर कुछ इस तरीके से बन जाएगा, ये वाला, ये वाला, और ये जो आपके सामने थीटा था OB वो आपके सामने कुछ समय बाद यहाँ पे चला जाएगा और 90 डिग्री का एंगल जो है वो क्रिएट कर लेगा। समझ रहे हो? तो आप समझ आए ना, आपके सामने ये जो OB point था, ये OB point अभी यहाँ पर है, ये थीटा एंगल पे है। अब वो थीटा एंगल क्या है हमें नहीं पता, लेकिन इतना तो कंफर्म पता है कि अगर आपके सामने ये जो बेस है OA वो 0 डिग्री का है और ये जो आपके सामने OY line है वो 90 डिग्री की है, तो अगर हम इस थीटा से नीचे की तरफ आएंगे तो इसका मतलब हम अपने एंगल को कम कर रहे हैं, जो कि हमें चाहिए नहीं, हमें तो 90 डिग्री चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इस थीटा को, इस OB line को इस तरफ एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेंगे और रोटेट करते करते कुछ समय बाद इस पॉइंट OY पर पहुंच जाएंगे। ये भी आपको समझ आया। तो आपके सामने जब ये इस पॉइंट OY पर पहुंच जाएगा तो आप लोग ध्यान से देखिए, आपके सामने ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा, OY, यहां पर ये वाला पॉइंट है आपके सामने B, ये वाला पॉइंट है C, ये आपके सामने, ये समझ आया। अब यहां पर ये पॉइंट आपके सामने बन गया जहां पर यही आपके सामने जो हाइपोटेनियस वाली लाइन थी वो कुछ इस तरीके से यहां पर आ गई है। आप समझ रहे हो ना। अब आपको क्या चाहिए कि distance of point B from x axis, x axis से आपको डिस्टेंस चाहिए कि कितनी है। अब आप देखिए एक्स एक्सिस से डिस्टेंस का मतलब ये आपके सामने एक्स एक्सिस है, तो आपके सामने ये वाली जो लाइन थी वो लाइन अब बिल्कुल यहां पर पहुंच चुकी है, तो कुछ इस तरीके से बना लिया। इसका मतलब एक्स एक्सिस से इस लाइन की डिस्टेंस कितनी है, कितनी लंबी है ये लाइन, तो वो डिस्टेंस आपके सामने आर है, वो लंबाई जो आपके सामने लेंथ है उस लाइन की वो आपके सामने रेडियस are है। आप समझ रहे हो ना। आपके सामने एक्स एक्सिस से जो डिस्टेंस है इस लाइन की, जो लंबाई है इस लाइन की, वो आपके सामने आर है। इस पॉइंट की जो y की डिस्टेंस है वो आपके सामने r है। आप ऐसे बोल सकते हो कि distance of point y from O point is r, या फिर आप बोल सकते हो the length of line OY is r। आप कुछ भी बोल सकते हो, आप लंबाई बोल सकते हो OY की r है, आप डिस्टेंस बोल सकते हो y की O से लेकर r है। ये आपको समझ आया। इसका मतलब आप ये जो इनडायरेक्टली आप x axis से डिस्टेंस कहना चाह रहे हो, तो इसका मतलब x axis से डिस्टेंस आपके सामने कितनी है, वो r है, क्योंकि O point कहां पर टच हो रहा है, O point तो आपका इस x axis पर टच हो रहा है। ये आपको समझ आया। इसका मतलब आपके सामने डिस्टेंस कितनी है, r है x axis से। तो यहां पर आ जाएगा distance of point B from x axis, वो आपके सामने r आ जाएगा। नीचे की तरफ रेडियस r तो आप सॉरी हाइपोटेनियस जो था वो तो अभी भी आपके सामने r है, क्योंकि हाइपोटेनियस वाली लाइन ही तो इधर गई थी, तो वो तो आपके सामने रेडियस r ही रहनी है। तो ये आपके सामने r, ये किसका निकाला है आपने, साइन 90 डिग्री का निकाला है। आप समझ रहे हो। अब यहां पर r और r दोनों आपस में इक्वल हो गए, तो ये रिजल्ट कैंसिल होकर आपको क्या दे देगा, 1 दे देगा। इसलिए कहा जाता है कि जो साइन 90 डिग्री होता है उसकी वैल्यू यहां पर 1 होती है। ये आपको समझ आया, बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट था। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, सेम इसी चीज को कोस फंक्शन के लिए पढ़ने वाले हैं। हम लोग ये देखने वाले हैं कि जो हमारा कोसाइन फंक्शन होता है वो 90 डिग्री पर हमें क्या वैल्यू देता है। तो आइए उसके लिए देखते हैं। यहाँ पर वो भी सेम कंसेप्ट इसी साइन की तरह काम करेगा। ये आपको समझ आया, ठीक है। अब समझिएगा इसको यहाँ पर ध्यान से कि आप इस चीज को जानते हो काफी अच्छे से कि जो आपका कोसाइन फंक्शन होता है वो कोसाइन फंक्शन रेशियो होता है बेस और हाइपोटेनियस का। इसका मतलब यहाँ पर ये जो आपके सामने कोसाइन फंक्शन कोस लिखा हुआ है, इसको मैं लिख सकता हूं is the ratio of base और हाइपोटेनियस। ये भी आपको समझ आया।
अब यहाँ पर समझने वाली बात यह आती है कि बेस का मतलब तो आपने इस लाइन OC को बोला है, मतलब आपके सामने ये जो OC line है ये बेस का काम कर रही है, समझ रहे हैं, मतलब ये जो एक्स एक्सिस है ये आपके सामने ये पूरा लाइन जा रहा है वो तो बेस का काम कर रहा है, ये पूरी लाइन जो एक्स एक्सिस है वो बेस का काम कर रही है क्योंकि ये ट्रायंगल इस बेस पे है, आप समझ रहे हैं। तो ये आपके सामने बेस है, लेकिन उसको समझिए इस चीज को ध्यान से कि आपके सामने मान लीजिए कोई भी पॉइंट हो, जैसे मान लीजिए ये पॉइंट सी है। अब मान लीजिए इस पॉइंट सी को आप बढ़ाकर यहाँ पे ले जाते हो तो ये जो आपके सामने बेस की लेंथ है, जो लंबाई है वो बढ़ जाएगी। मान लीजिए आप इसको बढ़ा के यहाँ ले जाते हो तो आपके पास लंबाई और बढ़ जाएगी। मान लीजिए इसको बढ़ा के आप यहाँ पे ले जाते हो तो आपके सामने लंबाई और बढ़ जाएगी। मान लीजिए उसी चीज को बढ़ा के आप बिल्कुल यहाँ पे ले आते हो तो लंबाई आपके सामने और घट जाएगी। अब ये जो लेंथ है आपके सामने, ये लंबाई इस तरफ चेंज हो रही है, इस तरफ चेंज हो रही है, लेकिन लेफ्ट हैंड साइड में उसकी लेंथ सेम है। उसका जो ओरिजिन पॉइंट था, जहां से उसकी लंबाई की स्टार्टिंग हो रही थी, ओरिजिन पॉइंट वो उसका सेम था। और ये ओरिजिन पॉइंट अगर आप इस डायरेक्शन में देख रहे हो तो वो कहां से मिल रहा है आपको, वो इस वाई एक्सिस से मिल रहा है। अगर आप इस डायरेक्शन में देख रहे हो तो, अगर आप मान लीजिए ये आपके सामने वाई एक्सिस फिक्स है, अगर मान लीजिए आप इतनी डिस्टेंस पे हो तो आपके सामने लंबाई चलिए अभी मीडियम है, मान लीजिए आपने और बढ़ा दिया तो लंबाई आपके सामने और बढ़ गई, मान लीजिए और बढ़ा दिया तो लेंथ मेरी और बढ़ गई, मान लीजिए घटा दिया और बिल्कुल कम कर दिया तो मेरी लेंथ बिल्कुल और कम हो गई। तो ये जो मेरे पास बढ़ रहा है या फिर ये घट रहा है वो उसकी लेंथ है, और वो लेंथ कहाँ से बढ़ रही है, वो इस वाई एक्सिस से बढ़ रही है। ये आपको समझ आया? इसका मतलब ये जो बेस है, ये जो आपके सामने, सॉरी कोस थीटा नहीं लिखा मैंने, कभी भी कोस अकेला नहीं होता, कोस थीटा होता है, आपके सामने कोस फंक्शन एंगल के साथ बनता है। तो ये जो cos theta is equal to base upon hypotenuse है, यहाँ पर आप कोस थीटा को एक तरीके से और डिफाइन कर सकते हो, और उसको डिफाइन मैं कुछ इस तरीके से करूंगा कि distance of point C from y axis, मैं यहां पर अपने वाई एक्सिस से उसकी डिस्टेंस को निकालने वाला हूं, और अपॉन में मेरे पास हाइपोटेनियस चाहिए। हाइपोटेनियस तो अभी भी रेडियस are है, ये वाला रेडियस are, ये आपको समझ आया तो मैंने उसको यहाँ पर फिक्स रख दिया, आप समझ रहे हैं। अब यहाँ पर समझिए ध्यान से आप, अब देखिए कोस थीटा को हमने यहाँ पर क्या लिखा कि distance of point C from y axis, के हमारे पास वाई एक्सिस की जो डिस्टेंस है वो कितनी है। अब मान लीजिए इसी को आप एक अनदर टाइप से लिख सकते हैं, और वो टाइप देखिए यहाँ पर क्या है कि distance of point C from y axis. अब मान लीजिए आप क्या करना चाहते हैं कि इस बी वाले पॉइंट से एक परपेंडिकुलर डालना चाहते हैं इस लाइन पे, मतलब वाई वाली लाइन पे। तो आपके सामने जो डिस्टेंस रहेगी इस पॉइंट O से लेकर C तक की, वही डिस्टेंस रहेगी, मान लीजिए इसका नाम मैंने यहां पर Z दे दिया, तो Z से लेकर B तक की, आप समझ रहे हैं। आपके सामने जो डिस्टेंस इस पॉइंट O से लेकर C तक की है, वही डिस्टेंस तो आपके सामने इस पॉइंट Z से लेकर B तक की है। ये आपको समझ आया? तो यहां पर आपके सामने लिखा हुआ है कि distance of point C from y axis. अब मैं इसी को ये भी तो लिख सकता हूं कि डिस्टेंस ऑफ, मान लीजिए मैं अनदर लाइन में लिखता हूं इसको ये भी तो लिख सकता हूं यहाँ पे कि distance of डिस्टेंस ऑफ पॉइंट, ये वाला पॉइंट कौन सा है, बी, तो distance of point B from y axis, उसकी वाई एक्सिस से डिस्टेंस कितनी है, अपॉन में नीचे वाला रेडियस तो आपका आर तो फिक्स है ही है। ये आपको समझ आया ना मैंने क्या बोला यहाँ पे था कि distance of point C from y axis, मतलब आपके सामने इस पॉइंट सी की वाई एक्सिस से डिस्टेंस कितनी है वो आपके सामने बेस था, आप समझ रहे हैं। अब मैं इसी चीज को, क्योंकि ये लाइन आपस में बिल्कुल इक्वल है इस वाली लाइन के, वहां पर मैंने क्या करा, इस बी से एक परपेंडिकुलर डाला अपना इस वाली लाइन वाई एक्सिस पे, ये आपको समझ आया। और जहां परपेंडिकुलर गिरा उसका नाम दे दिया मैंने जेड, ये भी आपको समझ आया। तो यहां पर अब OC की जगह अगर मैं यहां पर ये ZB लिख दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, लाइन तो मेरे पास वही सेम टू सेम रहेगी, ये आपको समझ आ रहा है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि distance of point C from y axis, मैंने इस पॉइंट C को इस पॉइंट B से रिप्लेस कर दिया और ये लिख दिया कि distance of point B from y axis, upon में रेडियस r तो आपका है ही है। अब कुछ समय बाद क्या हुआ होगा कि जब 90, यहाँ पे ये जो आपके पास एंगल थीटा बन रहा था वो थीटा ने कुछ समय बाद 90 डिग्री का एंगल बना लिया होगा बिल्कुल, मतलब ये थीटा कुछ समय बाद मूव करते करते यहाँ पर आ गया होगा। तो जिस तरीके से हमने अपने साइन फंक्शन में करा था कि साइन फंक्शन में हमारा थीटा अभी यहाँ पर था, कुछ समय बाद उसने रोटेट किया और वो रोटेट करते करते मान लीजिए यहाँ पर इस पॉइंट पर पहुंच गया था। तो यहाँ पर आपके सामने जब रोटेट करते करते वो लाइन बिल्कुल यहाँ पर पहुंच गई थी, तो आप लोग देख सकते हैं कि ये जो लाइन OB थी इसने रोटेट करना स्टार्ट किया था और वो यहाँ पर पहुंची थी। इसका मतलब ये लाइन आपके सामने OB थी जिसने रोटेट किया था और वो, क्योंकि ये लाइन OB थी इसने रोटेट करना स्टार्ट किया था और वो आपके सामने यहाँ पर पहुंच गई थी। तो वो लाइन आपके सामने कुछ इस तरीके से थी, पहले उसने रोटेट करना स्टार्ट किया और वो अब जाके बिल्कुल यहां पर पहुंच चुकी है। ये आपको समझ आया। अब आपको जरूरत किस चीज की है कि distance of point B from y axis, y axis से आपको डिस्टेंस की जरूरत है। आप लोग यहां पर ध्यान से देखिए कि इस B point की, ये जो अभी आपके सामने B point यहां पर आ चुका है, ये B point कहां पर बना है, y axis पे बना है। ये जो आपके सामने ये B point कहां बना है, ये y axis पे बना है। और y axis पे बने हुए किसी पॉइंट की डिस्टेंस y axis से ही जीरो होती है। क्यों? क्योंकि मान लीजिए आपके सामने ये, मान लीजिए मैंने कोई y axis बनाया, आपको समझ आया, और इस y axis पे मैंने अपने पॉइंट लिया 0, यहाँ पर 1, यहाँ पर 2, यहाँ पर -1, यहाँ पर -2, मैंने इस तरीके से मान लीजिए कोई पॉइंट लिया। तो इस -2 पॉइंट की डिस्टेंस y axis से कितनी है, 0, क्योंकि -2 आपके सामने ऊपर अपर या लोअर केस में बन रहा है, लेफ्ट या राइट केस में नहीं बन रहा। अगर ये लेफ्ट अगर ये लेफ्ट में होता, अगर ये आपके सामने यहाँ पर लेफ्ट में होता या फिर ये आपके सामने यहाँ पर राइट में होता तो आप इसकी डिस्टेंस जो है वो बड़ी आसानी से निकाल सकते थे। लेकिन ये जो आपके सामने पॉइंट बन रहे हैं वो सेम टू सेम इसी लाइन पर बन रहे हैं, इसका मतलब आप इसकी डिस्टेंस नहीं निकाल पाओगे। और जब डिस्टेंस आपको नहीं मिल पाई तो वो कितना हो गया, जीरो। या फिर मैं इसको इस तरीके से भी डिफाइन कर सकता हूं कि मान लीजिए ये पॉइंट आपके सामने -1 है, इस -1 ने चाहे लेफ्ट में या फिर राइट में जो था वो मूव ही नहीं करा, वो उस पॉइंट पर ही फिक्स रह गया। और जब किसी के बीच में कोई चेंज नहीं होता, इसका मतलब वहां पर उसका चेंज कितना, उसका रेट ऑफ चेंज कितना हो गया, वो जीरो हो गया। या आपको समझ आया? तो आपके सामने जो डिस्टेंस ऑफ पॉइंट बी था फ्रॉम वाई एक्सिस, वो पॉइंट बी जो है वो पहले ही same to same y axis पर बन रहा है, तो इसका मतलब तो इस पॉइंट बी की डिस्टेंस जो है इस वाई एक्सिस से वो कितनी है, वो जीरो है। तो रिजल्ट आपके सामने कितना आ जाएगा, जीरो अपॉन में रेडियस आपके सामने क्या है, आर। तो जीरो अपॉन are आपके सामने क्या मिल जाएगा, जीरो। क्यों? क्योंकि आपके सामने आर तो कभी जीरो हो ही नहीं सकता, आर तो उसकी क्या है यहाँ पर, वो रेडियस है। अगर आपने मान लीजिए उस रेडियस को जीरो कर भी दिया तो आप एक सर्कल नहीं बना पाएंगे, आप एक पॉइंट बना देंगे, समझ रहे हो? क्योंकि आपके सामने अगर आर हल्का सा भी हो गया, is not equal to zero, बस हल्का सा कुछ भी हो जाए तो वो आपके सामने एक सर्कल बनाएगा, इसका मतलब जीरो तो नहीं है, तो zero upon r final solve होकर क्या दे देगा आपको, जीरो। तो इस तरीके से आप cos 90 की वैल्यू डिफाइन कर सकते हो कि cos 90 degree जो होता है उसकी वैल्यू जीरो क्यों होती है। ये आपको समझ आया। अब आपको sin 90 की वैल्यू भी पता है, अब आपको cos 90 की वैल्यू भी पता है, तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से आप बाकी बचे हुए चार के चार और जो आपके पास ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन बचे हुए हैं आप उसकी वैल्यू भी बड़ी आसानी से निकाल सकते हो। ये आपको समझ आया। अब जैसे यहाँ पर देखिए हम लोगों ने क्या करा कि हमारे पास जो फंक्शन था sin 90 degree उसकी वैल्यू हम लोगों ने जब सॉल्व करा तो रिजल्ट हमें यहाँ पर 1 मिल गया। उसी तरीके से हमारे पास अगला फंक्शन था कोस वाला, मतलब कोसाइन फंक्शन था, और हमने जब कोस के लिए 90 डिग्री की वैल्यू सॉल्व करा तो रिजल्ट हमें यहाँ पर 0 मिल गया। अब उसके बाद मान लीजिए हम लोग अपने अनदर फंक्शन पे जाते हैं, टेंजेंट फंक्शन। टेंजेंट का मतलब जो हमारा टेन फंक्शन होता है, और हम लोग उस टेन की वैल्यू मान लीजिए चेक करते हैं एट 90 डिग्री पर, तो tan 90 हमें क्या मिलेगा, ये मिल जाएगा हम लोगों को sin 90 upon में यहाँ पर cos 90। ये आपको समझ आया। अब आप लोग यहाँ पर बड़ी आसानी से देख सकते हैं कि जो sin 90 है उसकी वैल्यू क्या है यहाँ पर 1, तो ये आपके सामने 1 आ जाएगा, और ये जो cos 90 है उसकी वैल्यू क्या है यहाँ पर 0, तो आपके सामने ये 0 आ जाएगा। और 1 अपॉन 0 सॉल्व होकर आपको क्या देगा, 1 अपॉन में 0 जो है वो इंफिनिटी की तरफ टेंड्स टू हो जाएगा, is equal to 0 नहीं देगा, लेकिन हाँ अप्रोक्सीमेट इंफिनिटी, इंफिनिटी की तरफ टेंड्स टू हो जाएगा। ये आपको समझ आया। उसी तरीके से आपके पास अगला फंक्शन आता है कोस वाला, सॉरी कोट। आपके सामने जो कोटेंजेंट फंक्शन होता है, तो कोटेंजेंट को कोट कहा जाता है। मान लीजिए हम लोग कोट की वैल्यू चेक करना चाहते हैं एट 90 डिग्री पर, तो रिजल्ट हमें क्या मिलेगा, कोट का मतलब होता है कोस 90 डिग्री और यहाँ पर होता है इसका अपॉन में साइन 90 डिग्री। ये आपको समझ आया।
अब जो cos 90 degree है उस cos 90 degree की वैल्यू क्या है यहाँ पे 0, तो रिजल्ट आपको मिल जाएगा 0। अपॉन में sin 90 degree लिखा हुआ है और sin 90 की वैल्यू यहाँ पर क्या है 1, तो 0 अपॉन 1 आ जाएगा और 0 अपॉन 1 पूरा का पूरा सॉल्व होकर क्या मिल जाएगा, 0 मिल जाएगा। ये आपको समझ आया। उसके बाद आपके पास अगला फंक्शन आता है सेकेंट फंक्शन। सेकेंट को शॉर्ट फॉर्म में सेक कहा जाता है। मान लीजिए हम लोग सेक फंक्शन की वैल्यू निकालना चाहते हैं एट 90 डिग्री पर, तो सेक 90 डिग्री का मीनिंग होता है 1 अपॉन में cos 90 degree. ये सब लोग हम लोगों ने जब सेकंड क्लास या थर्ड क्लास चल रही थी वहां पर उनके रेशियो को पढ़ा था, तो वहां पर हम लोगों ने इस चीज को पढ़ा था। तो सेक 90 डिग्री जो होता है वो 1 अपॉन cos 90 degree हो जाएगा, ये आपको समझ आया। और ये जो cos 90 degree है इसकी वैल्यू क्या है 0, तो रिजल्ट आ जाएगा आपके सामने यहाँ पर 1 अपॉन में 0, ये भी आपको समझ आया। और फिर से 1 अपॉन 0 आ गया, तो 1 अपॉन 0 जो है वो इंफिनिटी की तरफ टेंड्स टू हो जाएगा, तो रिजल्ट आपको मिल जाएगा यहाँ पर इंफिनिटी की तरफ tends to, equal to infinity नहीं मिलता लेकिन लिखा जाता है उसको इंफिनिटी। उसके बाद आपके सामने लास्ट फंक्शन बचा है कोसेकेंट फंक्शन। कोसेकेंट को शॉर्ट फॉर्म में कोसेक कहा जाता है। तो यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा मान लीजिए कोसेक 90 डिग्री। कोसेक 90 डिग्री को आप लिखना चाहिए तो 1 अपॉन में साइन 90 डिग्री लिख सकते हैं, और यहाँ पर जो ये आपके सामने साइन 90 डिग्री है उसकी वैल्यू 1 है, तो रिजल्ट आ जाएगा आपके सामने 1 अपॉन में 1 और 1 अपॉन 1 सॉल्व होके आपको 1 ही देगा। ये भी आपको समझ आया। तो यहाँ से आप 6 के 6 ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की वैल्यू एट 90 डिग्री पर बड़ी आसानी से निकाल सकते हो। ये आपको समझ आया, ठीक है। बाकी यहाँ पे आज हमारा जो फंक्शन है वो 90 डिग्री के लिए कंप्लीट होता है। आपको अच्छा लगा तो प्लीज कमेंट करके फीडबैक दो और लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बाकी फीडबैक जरूर दो। अच्छा लगा तो पढ़ते रहिए। चलिए ठीक है, thank you, bye.